हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 01 का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं। आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है पशुपालक खानाबदोश रहने वाला है। इस टॉपिक के बारे में पहले भी हमने कई सारी वीडियोस के अंदर में डिस्कस किया है, कई सारे लेसन्स इसके ऊपर में कवर किए हैं, पर फिर भी कंफ्यूजन रहता है और ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। अक्सर एग्जाम में इस टॉपिक में से क्वेश्चंस बनकर आते हैं। क्वेश्चंस किस तरह का रहता है, तो क्वेश्चन ये रहता है कि पशुपालक खानाबदोश का जो जीवन व्यापन है उसको समझाइए, पशुपालक खानाबदोश होते क्या हैं उसको समझाइए, और इनके बेसिस पे जो इनका सामाजिक संरचना है, ठीक है, कि समाज में किस तरह से निवास करते हैं, सामाजिक संरचना को समझाइए, इनकी अर्थव्यवस्था किस प्रकार की उसको समझाइए। इस तरह से क्वेश्चन बनकर आता है। मेनली अगर आप लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर को देखोगे तो लास्ट फाइव ईयर्स में कम से कम पाँच से छः बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। एक साल में दो बार एग्जाम होते हैं तो पाँच से छः बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, जिसके अंदर में उनके सामाजिक संरचना और अर्थव्यवस्था के स्वरूप को पूछा है कि किस तरह से इनका अर्थव्यवस्था का स्वरूप है। और अक्सर कंफ्यूज होते हैं क्या लिखें, इतना सारा क्या कैसे लिखेंगे। तो आज हम इस वीडियो के अंदर में हम इसके बारे में बात करेंगे। और जो इस वीडियो की पीडीएफ है आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगा और व्हाट्सअप ग्रुप पे भी मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में सभी का लिंक दिया हुआ है, तो वहाँ से डायरेक्टली ज्वाइन करके भी आप ले सकते हो। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक पशुपालक खानाबदोश। अगर मैं बात करूं पशुपालक होता क्या है, तो पशु मतलब जानवर, तो जानवरों को पालने वाले को हम पशुपालक कहते हैं। खानाबदोश कौन क्या होते हैं, तो खानाबदोश ऐसे व्यक्तियों को कहा जाता है, ऐसे व्यक्तियों के समूह को कहा जाता है जो एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते हैं। उनका कोई स्थायी निवास नहीं होता, फिक्स परमानेंट कोई जगह नहीं रहता कि ये वाला घर है। अगर कोई उनसे एड्रेस पूछे ना भैया तुम्हारा एड्रेस क्या है, तो कोई उनके पास कोई एड्रेस नहीं होता, क्योंकि आज यहाँ है कल वहाँ है, इस तरह से चलता है। जब दोनों शब्दों को हम मिला देते हैं पशुपालक खानाबदोश, तो ऐसा समूह जो पशुओं को पालता है और एक जगह से दूसरी जगह घूमता रहता है, तो उसे हम पशुपालक खानाबदोश कहते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम बात करें तो इनकी शुरुआत कैसा होता है, शुरुआत किस प्रकार से हुआ, इसके बारे में हमें जानना सबसे ज़्यादा जरूरी है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि आदि मानव काल के समय में, जब आदि मानव काल चल रहा था तो उस समय नॉर्मली जीवन व्यापन के लिए क्या था, शिकारी संग्रहणकर्ता के रूप में जीवन व्यापन करते थे जो लोग थे आदि मानव, शिकार करते थे, छोटे छोटे जानवरों का शिकार किया और संग्रहणकर्ता के तौर पे जीवन व्यतीत किया। संग्रहणकर्ता क्या होता है, जो मरा हुआ पहले से जानवर है उसको इकट्ठा करके खाना, कंदमूल के फल इकट्ठा करके खाना, इस तरह से उनका जीवन व्यापन होता था। जीवन का आरंभ इस तरह से उनका हुआ। समय के साथ साथ में उनके जीवन व्यापन के तरीके तरीको जो तरीका था उसमें चेंजेस आना शुरू होता है, परिवर्तन आना शुरू होता है। किस तरह से परिवर्तन आता है, तो पहले क्या था, स्टार्टिंग में वो छोटे-छोटे जानवरों का शिकार करते थे, जिससे आसानी से मतलब छोटे जानवरों का शिकार कर सके, बड़े औजार थे, मतलब उतने घातक औजार नहीं थे। तो अब धीरे-धीरे उनके तरीकों में परिवर्तन आता है, शिकार करने के तरीकों में परिवर्तन आता है। ठीक है, शिकार करने के तरीकों में परिवर्तन क्या हुआ कि वो बड़े जानवरों का शिकार करने लगे। ठीक है, औजारों का जो उपयोग था उसमें परिवर्तन आता है। पहले बड़े-बड़े औजार होते थे जिसमें धार नहीं होता था, अब वो छोटे-छोटे सूक्ष्म औजारों का उपयोग करने लगे जिसमें धार होता था और दूर से वो शिकार कर सकते थे। पहले वो शिकार करने के लिए क्या होता था कि जानवरों के पास जाते थे, ठीक है, और बड़े समूह में शिकार करते थे। अब छोटे-छोटे समूहों में शिकार करने लगे। तो ये धीरे-धीरे क्या हुआ, उनके जीवन व्यापन के तरीकों में परिवर्तन आना शुरू हुआ आदि मानव काल के समय में।
अब वो एक जगह पे, जैसे अब एक जगह पे रह रहे, किसी जंगल में एक जगह पे रह रहे हैं, वहाँ पे शिकार खत्म हो गया, ठीक है, तो उसके बाद वो क्या करते थे, अपने जीवन व्यापन के लिए एक जगह से दूसरी जगह वो चले जाते थे। तो दूसरी जगह जैसे ही विस्थापित हुए, एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित हुए, तो वहाँ पे अस्थायी निवास के तौर पर रहते थे, जहाँ पे कोई फिक्स परमानेंट कोई निवास नहीं रहता था, पर वो एक जगह से दूसरी जगह आ गए। फिर यहाँ पे भी भोजन की समाप्ति हुई तो एक जगह से तीसरी जगह चले गए, दूसरी जगह से तीसरी जगह, तीसरी से चौथी जगह। तो इस तरह से जो चीज़ें थी, एक जगह से दूसरी जगह जो विस्थापित होना, वो अस्थायी निवास को दर्शाता है कि एक जगह स्थायी निवास नहीं था। पर वो धीरे धीरे समय के साथ में एक जगह रुककर स्थायी निवास बनाने का कोशिश करने लगे, एक स्थायी निवास बनाने लगे, एक जगह पर रुककर परमानेंट रहने लगे। और यहीं से जो पशुपालक की जो ज़िंदगी है, खानाबदोश पशुपालक की ज़िंदगी, उसको हम देखते हैं अस्थायी निवास से स्थायी निवास के तौर पर, ठीक है। स्थायी निवास जैसे जैसे मान लो उन्होंने फिक्स परमानेंट एक एड्रेस बनाया कि भैया यहाँ पे मैं रह रहा हूँ, ठीक है, तो उसके बाद क्या होता है, खेती का प्रारंभ करते हैं, खेती करना स्टार्ट करते हैं। और खेती करने से ही ये माना जाता है कि स्थायी निवास बनता है मनुष्य की ओर वो आगमन हुआ। खेती करने से ही कैसे कि खेती करने में अगर कोई भी फसल बो रहे हो तो ऑलमोस्ट छः से सात महीने, साल भर का टाइम लग जाता है, कम से कम भी तीन महीने का टाइम लगता है किसी फसल के अंदर में। तो तीन महीना अगर किसी एक जगह पर रुका तो फिर उसको खेत के अंदर में और भी बहुत सारे काम होते हैं, दोबारा फसल बोना है, जो भी चीज़ें हैं, तो एक लंबे समय तक एक जगह पर रुक जाते थे और उसी तरह से वो स्थायी निवास के तौर पर आगे बढ़ते हैं। समय के साथ साथ उन्होंने खेती के अंदर अग्रसर हुए और खेती को बहुत ज़्यादा विस्तार किया, ठीक है। और इसी के बाद से यहाँ पे पशुपालक खानाबदोश की ज़िंदगी हम देखते हैं दो अलग अलग सेगमेंट में। एक सेगमेंट ऐसा रह जाता है कि जहाँ पे अस्थायी निवास है, जो खेती करके आगे जीवन व्यापन कर रहे हैं। दूसरा ऐसा सेगमेंट रहता है जहाँ पे अस्थायी निवास है, फिक्स परमानेंट कोई घर नहीं है उनका, ठीक है, कोई परमानेंट एड्रेस नहीं है, ठीक है, और वो पशुपालक खानाबदोश के तौर पे ज़िंदगी जीवन कर रहे हैं, जिसमें पशु को पालते हैं और एक जगह से दूसरी जगह घूमतू के जीवन व्यतीत करते हैं, ठीक है। उनका जीवन व्यापन का तरीका कुछ इस प्रकार का रहता है कि एक जगह से दूसरी जगह अपने जानवरों के साथ में घूमते हैं। उसके अलग अलग रीजन है, उसके बारे में हम नीचे बात करेंगे। दोस्तों यहाँ पे हम आगे बात करें तो यहाँ पे एक बहुत अच्छा लाइन लिखा हुआ है जो आपके बुक में बताया गया। पशुपालक खानाबदोश का जो जीवन शैली है वो पशुओं को पालतू बनाने से शुरू होता है, ठीक है। पशुओं को पालतू बनाने से किस तरह से उन्होंने पशुओं को पालतू बनाया, ठीक है, उससे शुरू होता है। और उन्होंने स्टार्टिंग में जंगली जानवरों को पालतू बनाना स्टार्ट किया, ठीक है, जो जंगली जानवर थे उसको उन्होंने पालतू बनाना स्टार्ट किया। अब ये देखो, ये जब इसके बारे में भी पढ़ोगे आप अपने बुक के अंदर में तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि जंगली जानवरों को पालतू बनाया जाना। तो सबसे पहले यहाँ पे देखो तो ये था नहीं कि एक दिन के अंदर में गए और जानवरों को पालतू बना लिए, कई हजार सालों का यहाँ पे मेहनत देखा जाता है, एक्सपीरियंस देखा जाता है, जिसके बाद उन्होंने जानवरों का सिलेक्शन किया और पालतू बनाया। अब देखो, मान लो कोई व्यक्ति है, उसको बोले भैया जानवर को जाकर पालतू बनाना है, अब वो चला गया शेर की गुफा में पालतू बनाने के लिए, तो शेर तो पालतू बनेगा नहीं ना। तो उसके लिए क्या चाहिए, नॉलेज चाहिए, प्रॉपर ज्ञान होना चाहिए, तब जाकर वो पालतू बना सकते हैं किसी भी जानवरों का। तो समय के साथ साथ किस तरह से उनका नॉलेज इकट्ठा किया, किस तरह से ज्ञान इकट्ठा किया उन्होंने, किस तरह से जानवरों का सिलेक्शन किया कि हाँ ये वाला जानवर को अगर हम पालतू बनाएंगे तो इससे बेनिफिट होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जंगली जानवरों को किस तरह से पालतू बनाया जाने लगा, इसके बारे में आप यहाँ पे पढ़ोगे और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें बता रखा है यहाँ पर।
कि किस तरह से जानवरों का सिलेक्शन हुआ, कितना टाइम पीरियड लगा, ठीक है, कौन सा पहला जानवर था, उसके बारे में यहाँ पे हम बात करते हैं। देखो आगे एक हमारे इतिहासकार आते हैं सेंडोर बोकोनी करके, ठीक है, यहाँ पे ये भी कई सारी चीज़ें बोलती हैं पशुपालक खानाबदोशों के ऊपर में, जहाँ पे कहते हैं जंगली जानवरों को पालतू बनाया जाना एक लंबी प्रक्रिया थी। ऐसी थी नहीं कि आज सुबह में भेजा, शाम तक बंदा शेर को पकड़ के ले आया, पालतू बना दिया, घर के बाहर बांध दिया, ऐसा तो था नहीं, ठीक है। तो किस तरह से सिलेक्शन हुआ कि इस जानवर को पालतू बनाएंगे तो हमारे लिए वफादार रहेगा, हमारे साथ आगे काम आएगा, ठीक है। समय के साथ पशुओं को पालतू बनाया जाने लगा, ठीक है। धीरे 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 पहले पशुओं को शिकार किया जाता था, धीरे धीरे उनके साथ रहते रहते सीखा गया कि किस तरह से क्या उनका बिहेवियर है, किस तरह से उनका आचरण है, कौन सा पशु हमारे साथ फ्रेंडली रहेगा, किस पशु को हम यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद एक लंबी प्रक्रिया के बाद पशुओं को पालतू बनाया जाने लगा। पशुओं को पालतू बनाने के लिए पशुओं का चयन किया गया, कौन से पशु का चयन किया जाए, किस पशु को पालतू बनाया जाए। अब मान लो किसी व्यक्ति को भेजा गया है कि भैया जाओ पालतू बनाना है, अब उसको बनाना है बकरी को, और वो ले आ रहा है गधे को, शेर को, हाथी को, तो वो तो पालतू बनने जैसा कुछ है नहीं। हाथी को ले आया तो हाथी क्या करेगा, उसका कोई यूज़ नहीं है एक तरह से मान के चलो। या जिराफ को ले आया, क्या यूज़ रहेगा उसका, कोई फ़ायदा नहीं, ठीक है। सबसे पहले उन्होंने चयन ये किया कि दूध देने वाले जो पशु हैं उनको पालतू बनाया जाए, जिससे ज़रूरत पड़ने पर उनका दूध का उपयोग भी किया जा सके और मांस का भी उपयोग किया जा सके। अब देखो मांस का उपयोग करने के लिए गाय भैंस ये भी दूध देते हैं, पर उनका मांस का क्या उपयोग करेंगे नहीं करेंगे ये उनके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। पशुओं का हिंसात्मक प्रवृत्ति को भी देखा गया कि कहीं ऐसा ना हो कि जिस पशु को मैं पकड़ कर लाऊं वो बहुत ज़्यादा हिंसात्मक प्रकृति का हो, ठीक है। इसके लिए यहाँ पे ज्ञान होना बहुत ज़्यादा जरूरी था कि कौन सा पशु हिंसात्मक प्रकृति का है, किस पशु को हम पालतू बना सकते हैं, ये ज्ञान होना बहुत ज़रूरी था। और सेंडोर बोकानी जो थे इसके ऊपर में बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं। यहाँ पे शिकार ना मिलने पे भोजन के रूप में उसका उपयोग किया जा सके पशुओं का, जिसको आप पालतू बना रहे हो, ये भी ध्यान रखा गया पशुओं को पालतू बनाने से पहले। पशुओं के दूध, मांस, ऊन का उपयोग किया जा सके। देखो दूध जैसे अब कोई भी भेड़ बकरी जो गाय दूध दे रही है उसका उपयोग किया जाना, जरूरत पड़ने पर उनके मांस का उपयोग किया जाना, और जैसे भेड़ वेड़ हैं तो उनका ऊन जो उनकी खाल होती थी उसका उपयोग किया जाना, ठंड के समय में अलग अलग समय में उसका उपयोग किया जा सके, इस बात का भी ध्यान रखा जाता था कि आज इस चीज़ का हम उपयोग इस तरीके से करेंगे, आगे हमें ये काम आएगा, ठीक है। तो इसको इसके बेसिस पे भी, इसको ध्यान में रखकर भी पशु का पालतू बनाना स्टार्ट किया गया। आरंभ में कुत्ता, सुअर, भेड़, बकरी, मवेशी पाले गए, ठीक है। मेनली कुत्ते का रीज़न ये होता था कि कुत्ता को अगर पाल रहे हो तो उसके लिए अलग से आपको कुछ खाने का इंतजाम नहीं करना होता था, जो बचा खुचा इंसान का होता था वही खा लेता था। सुअर भी सेम इसी तरह से करते थे, जिसके कारण से इनको पालना आसान होता था। और कुत्ता से क्या होता था, एक तरह से शिकारी कुत्ते पाले जाते थे, ठीक है, जो उनके शिकार में भी मदद करते थे, शिकार को खोजने में मदद करते थे। तो कुत्ता बहुत ज़्यादा बेनिफिट यहाँ पे देखने के लिए मिलता है कुत्ते का, सुअर का। ये दूसरे पे डिपेंडेंसी नहीं होती थी, आसपास का बचा खुचा खाना खा के रह जाते थे। भेड़ बकरी के साथ भी यही होता था कि अलग से ज़्यादा इंतजाम करने की ज़रूरत नहीं होती थी कि बहुत ज़्यादा आपको इंतजाम करने की ज़रूरत है, ठीक है। भेड़ बकरी भी आसपास के घास फूस खाकर रह जाते थे। ज़्यादातर इनका जो घर होते थे, स्थायी अस्थायी जो भी निवास होते थे, ये नदियों के किनारे होते थे, जहाँ पे वो मछलियों को मारकर खाना, ठीक है, मछलियों का शिकार करना, ये सब चीज़ें यहाँ पे देखी जाती थी, ठीक है। ईरान के अंदर में देखोगे तो ईरान में जो सबसे पहले पालतू बनाए जाने का जो साक्ष्य मिलते हैं, बकरे को पालतू बनाए जाने का प्रमाण मिलता है। वहीं पे पश्चिम एशिया के अंदर में सर्वाधिक भेड़ बकरियों को पाले जाने का साक्ष्य मिलता है। तो यहाँ पे सैंडोर बैकोनी ने ये चीज़ें बोली, ठीक है। आगे यहाँ पे आते हैं वेंके के द्वारा। वेंके के द्वारा भी कई सारी चीज़ें बोली जाती है, जहाँ पे कहा जाता है कि जो सातवीं शताब्दी के आसपास में, ठीक है, सातवीं शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास में मिस्र और पूर्वी सहारा के अंदर में देखोगे तो गधे पाले जाने का प्रमाण मिलता है, ठीक है। मुख्य रूप से जो गधे पाले जाते थे वो बोझा ढोने के लिए और गाड़ी को खींचने के लिए पाला जाता था। दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास में ऊँट पाले जाने का प्रमाण मिलता है, ठीक है। चौथी शताब्दी ईसा पूर्व के यूरेशियाई और स्टेप्स के जो मैदान थे वहाँ पे घोड़े पाले जाने का प्रमाण मिलता है। घोड़े को पालतू बनाए जाने से राजनीतिक और सांस्कृतिक परिदृश्य के अंदर परिवर्तन आता है। देखो अब राजनीतिक, अब घोड़े को पालतू बनाए जाने से राजनीतिक और सांस्कृतिक परिदृश्य में किस तरह से परिवर्तन आएगा, तो घोड़े को पाले जाने से क्या हुआ कि जो भी लोग थे वो बहुत रफ्तार से आगे बढ़ सकते थे, ठीक है, एक बैलगाड़ी को घिस सकते थे और उनका शिकार करने के लिए यूज़ किया जाने लगा, ठीक है। जो ऐसे जानवर थे जो भाग के भागते थे बहुत तेज, उनके लिए घोड़ों का उपयोग किया जाने लगा शिकार करने के लिए। अपनी सेनाओं बनाने के लिए, सेनाओं के लिए, सेनाओं का उपयोग करने के लिए, ठीक है, वहाँ पे परिवर्तन करने के लिए सेनाओं का जैसे उपयोग करना, सेनाओं को घोड़े देना, ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह हमला करने के लिए घोड़ों का उपयोग किया जाने लगा। और यहाँ से उनके जो राजनीतिक और सांस्कृतिक परिदृश्य था उसके अंदर में परिवर्तन आता है घोड़े के उपयोग से, ठीक है। जो उनकी रफ्तार थी, जो बोझा ढोना या फिर सवारी ढोने का जो रफ्तार था, उसमें बहुत ज़्यादा चेंजेस आता है घोड़े के उपयोग से। यहाँ पे अगले हमारे इतिहासकार आते हैं दानी और जया पियर करके आते हैं, तो ये भी बहुत सारी चीज़ें बोलते हैं। यहाँ पे बोलते हैं कि खानाबदोश जो समूह है वो मनुष्य और पशुओं के बीच में संबंध स्थापित किया। खानाबदोश समूह ने क्या किया, जो एक मनुष्य है किस तरह से ह्यूमन के बीच में रिलेशनशिप स्टैब्लिश करना, एक जानवर के बीच में, एनिमल के बीच में किस तरह से रिलेशनशिप स्टैब्लिश करना, एनिमल के बीच में किस तरह से, अगर आप एक रिलेशनशिप स्टैब्लिश नहीं कर रहे हो तो फिर किस तरह से आपको पता चलेगा कि कौन सा जानवर किस उपयोग के लिए है, कौन सी जानवर की क्या खासियत है, कौन से जानवर को आपको पालतू बनाया जाना चाहिए, किसको नहीं बनाया जाना चाहिए, ये कैसे पता चलेगा। तो उसके लिए यहाँ पे खानाबदोश समूह ने जो था पूरा मनुष्य और पशुओं के बीच में संबंध स्थापित किए, ठीक है। तो यहाँ पे दानी और जया पियर और भी क्या कहते हैं कि पशुओं की जो शक्ति था उसका व्यापक इस्तेमाल करना, किस किस एनिमल के अंदर में, किस जानवर के अंदर में क्या पावर है वो आपको समझ में आना, ठीक है, उसका उपयोग करना, ये भी चीज़ें यहाँ पे देखी गई। प्रगतिशील सभ्यता की ओर अग्रसर होना, अब जब लोगों को समझ में आ गया कि अच्छा इस जानवर की एक खासियत है, ये इसकी पावर है, तो उसको उपयोग करना और आगे बढ़ना, प्रगतिशील सभ्यता की ओर आगे बढ़ना, अग्रसर होना, ये यहाँ पर देखा गया। बैल और घोड़ों का जो था उपयोग कृषि के लिए व्यापक मात्रा में उपयोग किया जाना, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहा, क्योंकि कृषि के अंदर में बहुत ज़्यादा परिवर्तन यहाँ पे देखा जाता है जब बैल और घोड़े आ जाते हैं, क्योंकि जो जुताई का कार्य होते थे पहले मनुष्य के द्वारा किया जाता था, ज़्यादा समय लेता था, ज़्यादा अच्छे से नहीं हो पाता था, पर घोड़े और बैल के उपयोग से ज़्यादा अच्छे से किया जाने लगा। स्टेप्स के मैदानों में और रेतीले रेगिस्तानों के अंदर में यात्रा के लिए ऊँटों का उपयोग किया जाने लगा, तो ये भी एक परिवर्तन के तौर पे देखा जाता है।
यहाँ पे आगे आप बात करोगे तो खजानोव करके यहाँ पे आते हैं इतिहासकार, उन्होंने पांच विशेषताओं का उल्लेख किया जो खानाबदोश पशुपालकों का पांच विशेषताएं थी। तो इसमें पहली विशेषता के तौर पे जो देखा जाता है बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आ जाता है कि अर्थव्यवस्था का आधार जो था पशुपालन को माना गया कि भैया जो भी अर्थव्यवस्था है, जो भी इकोनॉमी है, उसका मेन आधार क्या है, पशुपालन यहाँ पे माना गया। दूसरा यहाँ पे बताते हैं वो कि चारगाह की खोज निरंतर घूमना था। चारे की खोज में, चारगाह की खोज में जो खाना बदोश पशुपालक थे क्या एक जगह से दूसरी जगह घूमते थे, ठीक है। तीसरा यहाँ पे वो कहते हैं कि विचरण विशिष्ट जो घूमने की प्रवृत्ति थी कि एक जगह से दूसरी जगह घूमने का, वो चारगाह क्षेत्र के अंदर में घूमते थे। ऐसा नहीं होता था कि घूमते घूमते ना और रेगिस्तान के बंजर क्षेत्र में चले गए और वहाँ पे जाके खाना ढूंढ रहे हैं, बेवकूफ़ है, मूर्खता वाली काम है। वो ऐसी जगह पे ही जाते थे जहाँ पर उनको चारगाह ईजिली मिल जाए, अवेलेबल हो ईजिली, वहाँ पर ही वो घूमते थे, ठीक है। अगले पॉइंट की अगर हम बढ़ते हैं तो यहाँ पे कहते हैं कि अधिकांश लोग पशुचारण में ही शामिल थे। ऐसा नहीं होता था कि आज के समय में क्या है कि एक बंदा अकाउंटेंट है तो एक बंदा टीचर है, एक बंदा कुछ और है, एक बंदा कुछ और है, सबका अलग अलग प्रोफेशन है। पर उस टाइम पे क्या था कि अधिकांश लोग पशुचारण, पशुओं को चार चलाने में ही, पशु को पालने में ही बिजी थे, उसमें ही शामिल थे, ये माना जाता था, ठीक है। तो खाना जी खजानोव यहाँ पे अगला पॉइंट कहते हैं कि उत्पादन मुख्य लक, जो उत्पादन का मुख्य लक्ष्य क्या होता था, आधारभूत आवश्यकताओं को पूर्ति करना। ऐसा नहीं होता था कि सेविंग करना है। आज के समय में बंदा कमा रहा है, कोई भी जो भी जॉब कर रहा है, तो क्या सोचता है कि मेरी इतनी सैलरी है तो इसमें से इतना बचना चाहिए, आगे इतना हो, ये होना चाहिए। पर उस समय की क्या था, उत्पादन जो भी उत्पादन किया जाता तो उसका मुख्य लक्ष्य ये था कि जो मूलभूत आधारभूत जो आवश्यकताएं हैं उसको पूरा किया जाना, वो इनफ था, ठीक है। तो खजानोव ने पांच विशेषताओं का उल्लेख किया, जिसके अंदर में सबसे पहले तो आ जाता है कि अर्थव्यवस्था का जो आधार था वो पशुपालन धन को मानते हैं, चारगाह के लिए निरंतर एक जगह से दूसरी जगह घूमते हैं, चारगाह क्षेत्र के अंदर में ही वो विचरण करते हैं और अधिकांश लोग पशुचारण में शामिल थे। उत्पादन का जो मुख्य लक्ष्य था मूलभूत जरूरतों जरूरतों को पूरी करना, आवश्यकताओं को पूरी करना, ये इनका मुख्य लक्ष्य के तौर पे देखा गया, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप बता दोगे। यहाँ पे एक चीज़ और पॉइंट आता है कि सामाजिक संरचना किस प्रकार की थी खानाबदोश पशुपालक का, तो इसके अंदर में भी आप डिस्कस कर सकते हो। जैसे उनकी सामाजिक संरचना को देखोगे तो सबसे पहले तो यह आ जाता है कि अस्थायी निवास था उनका, ठीक है, कोई परमानेंट घर नहीं था कि भैया वहाँ पे वो रहते हैं, अस्थायी निवास। विनिमय के लिए एक सामान को दूसरे सामान के बदले में विनिमय के लिए लेन देन के माध्यम विनिमय माना जाता था कि दाल के बदले में चीनी ले लिया, इस तरह से विनिमय के माध्यम से लेन देन किया जाता था। छोटे बड़े जानवरों को अधिक संख्या में पालतू बनाया जाने लगा, ठीक है, कोई नंबर नहीं होता था कि इस नंबर में ही पालतू बनाना है, जितना ज़्यादा आप बना सको उसको बनाया जाने लगा। ज़रूरत के समय में वो आहार के रूप में जानवरों का उपयोग किया जाने लगा कि किस तरह से हम पालतू बनाए जानवरों को और उसको बाद में आहार के रूप में, भोजन के रूप में उसका उपयोग कर सकें। सब्जी, मांस, दूध, अन्य भोजन पर निर्भरता उनकी बढ़ती चली गई, ठीक है। सब्जी के तौर पे भी उपयोग किया जाना, मांस के तौर पे भी, दूध के तौर पर, अन्य तौर पे भी उपयोग किया जाने लगा, ठीक है। और यही के कारण से, इसी के कारण से जानवरों को पालतू बनाया जाने लगा, ठीक है। सामाजिक संरचनाओं के अंदर में धार्मिक अनुष्ठानों के प्रमाण मिलते हैं कई जगह पे, जहाँ पे अलग अलग तरह के धार्मिक अनुष्ठान, पशु बलि जैसी चीज़ें मिलती हैं देखने के लिए। अगर उनके सामाजिक संरचनाओं की बात करते हो, सांस्कृतिक संरचनाओं की बात करते हो, तो बहुपति मतलब एक से ज़्यादा पति और एक से ज़्यादा बहुपत्नी, एक से ज़्यादा पत्नी रखने का रिवाज देखने के लिए मिलता, प्रमाण मिलते हैं।
शादी के लिए विभिन्न मान्यताएं, ऐसा माना जाता है कि कई तरह की मान्यताएं भी होती होंगी, ठीक है, यहाँ पे ये रहता है। अगला यहाँ पे एक क्वेश्चन बनकर आता है कि आर्थिक अर्थव्यवस्था किस प्रकार का था, आर्थिक आर्थिक संरचना, आर्थिक अर्थव्यवस्था, आर्थिक संरचना किस प्रकार का था पशुपालक खानाबदोश का, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या बता सकते हो कि जो पशुधन, पशु ही, पशु को ही यहाँ पे प्रमुख धन के तौर पर देखा जाता था, पशुधन धन संपदा के तौर पे देखा जाता था कि जो पूरा जो इनकी धन संपदा है ना, जो पूरा बचत कोचा जो भी है, ठीक है, एवरीथिंग इज उनके पशु थे, ये माना जाता था। विभिन्न प्रकार के पशुओं का पालन किया जाने लगा, ठीक है, जीवन व्यापन के लिए पशुओं की पशुओं पर निर्भरता की जाने लगी, पशुओं को आहार के रूप में उपयोग किया जाने लगा, ठीक है, पशु के जीवन शैली में परिवर्तन आया, पशु को पालने से जीवन शैली में परिवर्तन आया। जैसे अब घोड़े के पालने से क्या हुआ कि वो एज अ शिकारी बहुत ज़्यादा फास्ट हो गए, जल्दी से शिकार कर सकते थे। एक दूसरे पे हमला करने के लिए, एक समूह से दूसरे समूह पे हमला करने के लिए घोड़ों का उपयोग किया जाने लगा, ठीक है। रेगिस्तान के मैदानों में ऊँट का उपयोग किया जाने लगा, ठीक है। पहले पैदल चल रहा था बंदा, बहुत टाइम लगता था, ऊँट से ईजिली हो जा सकता था एक जगह से दूसरी जगह, तो इस तरीके से जीवन शैली में परिवर्तन आया। पशुपालन से राजनीतिक सांस्कृतिक जीवन के ऊपर में प्रभाव पड़ता है। जो उनका राजनीतिक और सांस्कृतिक जीवन था उससे में भी उसके अंदर में इंपैक्ट पड़ता है। जैसे भी मैंने घोड़े का एग्जांपल दिया कि एक जगह से दूसरी जगह हमला कर रहे हैं, ठीक है, एक समूह से दूसरे समूह आपस में लड़ रहे हैं, अपने सीमा का विस्तार कर रहे हैं, साम्राज्य का विस्तार कर रहे हैं, तो क्या हुआ, ये राजनीतिक सांस्कृतिक जीवन में परिवर्तन आया, यहाँ पे ये भी देखा जाता है। लूटमार जैसी क्रियाओं में शामिल होना ये भी यहाँ पे देखा गया, और विशाल साम्राज्य की स्थापना करना ये भी यहाँ पर आ जाता है। आर्थिक संरचना के अंदर में कि किस तरह से आर्थिक तौर पर परिवर्तन हुआ, ये सारी चीज़ें देखी जाती हैं। आपने चंगेज़ खां के बारे में पढ़ा होगा, कई बार सुना होगा। चंगेज़ खां भी पशुपालक खानाबदोश के तौर पे ही, खानाबदोश के तौर पे ही जाना जाता है कि वो भी एक खानाबदोश थे। जो मंगोल वंगोल पूरा मंगोलियाई साम्राज्य था वो खानाबदोश के तौर पे ही था, ठीक है। अगर आपको खानाबदोश को डिटेल में स्टडी करना है ना, तो थोड़ा सा आप थोड़ा सा पाँच मिनट टाइम निकाल कर थोड़ा सा चंगेज़ खां और मंगोलियाओं के बारे में पढ़ लो, आपको समझ में आएगा किस तरह से वो एक जगह से दूसरी जगह जाते थे, किस तरह से शिकार करते थे, ठीक है, किस तरह से वो एक दूसरे पे हमला करते थे, और उनकी स्ट्रेटेजी को थोड़ा सा समझोगे ना तो आपको खानाबदोश के बारे में समझ में आएगा किस तरह से वो खानाबदोश रहते थे, ठीक है। आप उसको एनालाइज कर पाओगे, उसको आप इमेजिन कर पाओगे कि उनका रियल लाइफ क्या था, ठीक है, क्योंकि जो चंगेज़ खां और मंगोलिया साम्राज्य था वो पूरा खानाबदोश के ऊपर में ही डिपेंड रहता है। तो ये पूरा जो इंपॉर्टेंट टॉपिक था, ठीक है, आपको मैंने पढ़ाया यहाँ पर The E Nub के थ्रू और नब Info के ऊपर। एक रिक्वेस्ट यहाँ पे आप सभी स्टूडेंट्स से यही रहेगा कि अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो कमेंट, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें और अपने सभी दोस्तों तक पहुंचाएं। और आगे भी इस तरह की वीडियोस आपके लिए टाइम टू टाइम आती रहेंगी, तो उसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आपको टाइम टू टाइम इसका अपडेट मिलता रहेगा। और जो इसकी पीडीएफ है आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप The E nub पर जाकर डायरेक्टली ले सकते हो सर्च करके, ठीक है, आपको वहाँ पे पीडीएफ इसका मिल जाएगा, ठीक है। तो ये पूरा टॉपिक था। नेक्स्ट टॉपिक हम इसी तरह से MHI 01 के या फिर किसी और सब्जेक्ट का बात करेंगे, जिसमें हम डिटेल में पीडीएफ के अंदर में डिस्कस करेंगे क्या टॉपिक है, टॉपिक के अंदर में क्या-क्या चीज़ें पढ़ने वाली हैं, क्या चीज़ें हम लिख सकते हैं, और अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, अगर ये क्वेश्चन बनकर आता है तो उसको क्वेश्चन को एक्सप्लेन कैसे करोगे, तो जिस तरीके से मैंने पीडीएफ में बता रखा है आपको, सबसे पहले आप पशुपालक खानाबदोश होता क्या उसके बारे में बता दो, किस तरह से उनका आधार बना, ठीक है, किस तरह से जानवरों का सिलेक्शन किया गया, किस तरह से बनाया गया, ठीक है, अलग अलग जो इतिहासकार थे उन्होंने क्या बोला, सेंडर बोकोनी हो गई, ठीक है, बैंके हो गए, दानी और जयापीर हो गया, खजानोव हो गए, ठीक है, इनकी सामाजिक संरचना क्या थी, आर्थिक संरचना किस किस तरह की थी, इसको धीरे धीरे करके आप एक्सप्लेन कर दो और अच्छा खासा नंबर बन जाता है। और नॉर्मली एक जो 20 नंबर का क्वेश्चन होता है उसको हमें 500 वर्ड के अंदर में लिखना होता है, और ये जितना मैंने बताया वो 500 वर्ड से कहीं ज़्यादा है और अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हो आपको, ठीक है। तो डिटेल में आई होप सो आपको समझ में आया होगा। अगर कहीं पे किसी को कोई भी डाउट हो, जो समझ में नहीं आ रहा है, कुछ अगर डाउट है कि हाँ यार ये वाला कैसे हुआ, तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। मैं बेझिझक आपका हमेशा ट्वेंटी फोर इंटू सेवन हमेशा आंसर देने के लिए रहूँगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम अपने वीडियो को एंड करते हैं। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.